Hi guys, this is Manish Kumar, welcome to my channel short notes by mk। तो गाइस इस चैनल पर आपको UPSC related important short notes मिल जाएंगे। ये हैंड रिटन नोट्स होने वाले हैं गाइस। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है EWS quota यानी Economically Weaker Sections। तो गाइस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा। गाइस अगर आपको जो ये नोट्स है वो पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो आप मेरे Telegram चैनल को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको ये सारे नोट्स मिल जाएंगे। तो गाइज़ आज हम डिस्कशन करेंगे EWS quota के बारे में, यानी Economically Weaker Section के बारे में। तो गाइज़ टॉपिक आपका जीएस पेपर टू और जीएस पेपर थ्री के प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। वहाँ आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, जैसे Indian constitution, judgement and cases, government policies and intervention, तो इनसे आप रिलेट कर पाओगे। गाइज़ हाल ही में जो ये टॉपिक था वो काफ़ी चर्चा में रहा था। वो क्यों? क्योंकि गाइज़ हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली क्वेश्चन किया था हमारी सरकार से कि आप लोगों ने जो यहाँ पर ये Economically Weaker Section वाले जो कैटेगरी के लोग हैं, इनकी इनकम लिमिट को आपने आठ लाख डिसाइड किया हुआ है, वो किस बेसिस पर किया है? सुप्रीम कोर्ट ने क्वेश्चन पूछा था हमारी सरकार से। दूसरा उन्होंने पूछा था कि जो ये क्राइटेरिया है आठ लाख इनकम बेसिस वाला, क्या आप उसको रिविजिट करना चाहोगे क्या? तो ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे हमारे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा हमारी सरकार से। तो गाइज़ ये रिसेंटली अभी न्यूज़ चल रही थी, तो इसके बारे में भी आपको एक आइडिया रखना है। तो अब गाइज हम डिस्कस करेंगे कि ये EWS quota actually में है क्या, तो उसके बारे में अब हम पढ़ेंगे। तो देखो गाइज दस परसेंट का EWS quota दिया गया था और वो भी जल्द ही दिया गया था, दो हज़ार उन्नीस में दिया गया था Economically Weaker Section को। Economically Weaker Section के अंदर जो बहुत सारे लोग आते हैं जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी ज़्यादा बुरी है, जिनके पास अच्छा पैसा नहीं है, आ, उन्हें यहाँ पर जो है कोटा मिलता है। दस परसेंट का कोटा दिया जाता है इन लोगों को। अब ये लाया किसके थ्रू था? तो one zero third constitution amendment act किया गया था दो हज़ार उन्नीस में। उसके बेसिस पर आर्टिकल फिफ्टीन और आर्टिकल सिक्सटीन को अमेंड किया गया। इसमें आर्टिकल फिफ्टीन क्लॉज सिक्स और आर्टिकल सिक्सटीन क्लॉज सिक्स को ऐड किया गया और यहाँ पर हमारे पास EWS का कॉन्सेप्ट आ गया, Economically Weaker Section का। अब यहाँ पर जो भी लोग ऐसे हैं जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत बुरी है, तो वो एक तरीके से रिजर्वेशन के लिए अवेलेबल हो चुके हैं, एलिजिबल हो चुके हैं। इकोनॉमिक रिजर्वेशन मिलेगा उन्हें, जॉब्स के अंदर मिलेगा, प्लस कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के अंदर अगर वो जाते हैं तो वहाँ पर भी उन्हें एक तरीके से इस रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलने वाला है। अब गाइस जो भी मैं आपको बताऊँ उसको काफ़ी ध्यान से समझिएगा। जैसे मैंने अभी आपको बताया EWS किसके लिए है, जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी बुरी है, तो ओबीसी अलग है, अदर बैकवर्ड क्लासेस अलग है, शेड्यूल कास्ट अलग है, शेड्यूल ट्राइब्स अलग है। इनके अलावा यहाँ पर ये को अलग से जो जनरल कैटेगरी में जो लोग हैं उनमें भी बहुत सारे लोग अपर कास्ट में बहुत सारे लोग आप ऐसे देख पाओगे जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी अच्छी नहीं है, तो उनके लिए भी यहाँ पर ये Economically Weaker Section का जो कोटा है वो लाया गया था। तो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया अदर बैकवर्ड क्लासेस अलग है, शेड्यूल कास्ट अलग है, शेड्यूल ट्राइब्स अलग है और EWS के लिए ये अलग से कोटा दिया गया था। आ, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। अब गाइस बात करते हैं इसके सिग्निफिकेंस की। देखो इसका इम्पोर्टेंस ये है कि कहीं ना कहीं इनइक्वालिटी ख़त्म होती हुई नज़र आएगी। ऑब्वियसली यहाँ पर हमने ओबीसी को, एस सी एस टीज़ को कोटा दिया तो इनइक्वालिटी थोड़ी ख़त्म हुई, लेकिन क्या हुआ कि अभी भी बहुत सारे लोग अपर कास्ट में रह गए जिनकी भी काफ़ी हद तक फाइनेंशियल कंडीशन बुरी है, तो उनको भी यहाँ पर हमने कोटा प्रोवाइड करवा दिया। तो इसी वजह से जो इनइक्वालिटी रहती है अपर कास्ट और लोअर कास्ट को लेकर अंडर रिजर्वेशन वो भी थोड़ी सी मैनेज हुई है। साथ ही साथ बहुत सारे बैकवर्ड क्लासेस भी देखने को मिलते हैं, तो उनको यहाँ पर एक तरीके से आगे लेकर आया गया है, ये हम लोगों को देखने को मिलेगा। मतलब कि बैकवर्ड क्लासेस अपर कास्ट वाले में जो अपर कास्ट वाले लोग होते हैं उनमें भी बहुत सारे बैकवर्ड क्लासेस होती हैं, तो उनको भी हम लोग आगे लेकर आ रहे हैं, तो ये दूसरा इसका बेनिफिट है। Then उसके बाद कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन में रिडक्शन देखने को मिलेगा। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि क्या होता है कि जब भी रिजर्वेशन की बात आती है हम लोग किस चीज़ से रिलेट कर देते हैं, कास्ट से रिलेट कर देते हैं। तो यहाँ पर ऑब्वियसली जब रिजर्वेशन की बात आई है, अगेन यहाँ पर Economically Weaker Section को रिजर्वेशन दिया गया है, तो इससे भी कहीं ना कहीं कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन होता है, तो वो कम होने वाला है जो अपर कास्ट कैटेगरी है उसके अंदर। अब इसके अंदर काफ़ी सारी कंसर्न वाली बातें भी हैं। चिंता वाली बात क्या है, सबसे पहले आपके पास डेटा पूरा प्रॉपर है नहीं। यहाँ पर इस चीज़ को लेकर सुप्रीम कोर्ट भी काफ़ी सारे क्वेश्चन उठा चुका है पहले भी कि देखो सरकार के पास इसको लेकर एक प्रॉपर डेटा है नहीं, और प्रॉपर डेटा ना होने के बावजूद भी यहाँ पर Economically Weaker Section को ये कोटा दिया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट ये क्वेश्चन भी पूछता है कि सरकार ने किस बेसिस पर यहाँ पर ये कोटा दिया है, आपके पास कोई डेटा है क्या कि कितनी लिमिट है कितनी लिमिट नहीं है लोगों की, तो आपके पास कोई डेटा है जिसके बेसिस पर आपने ये कोटा दिया है। अब गाइज आगे देखते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये बोला गया, एक दूसरी कंसर्न वाली बात ये है कि जैसे ही हमने ये Economically Weaker Section के लिए 10% का ये कोटा दिया, इससे क्या हुआ कि एक बहुत पुराना केस था वो कहीं ना कहीं वायलेट हो गया, वो कहीं ना कहीं ब्रीच हो गया। तो वो कौन सा था, वो है इंदिरा साहनी जजमेंट। आपको मालूम होगा इंदिरा साहनी केस आया था 1992 में, ये जजमेंट आया था। यहाँ पर साफ-साफ एक तरीके से 9 जज की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बैठी, 9 जज ने यहाँ पर बोला कि कहीं पर भी एक तरीके से जो रिजर्वेशन होगा वो 50% से ज़्यादा नहीं होगा, और 50% ऑलरेडी एस सी एस टी O B C को लेकर हो चुका था। नाउ EWS को लेकर आए तो यहाँ पर ये 50% का जो लिमिट था वो टूट चुका था। उसके बाद गाइज आगे देखते हैं क्या बोला गया।
तो गाइज़ यहाँ पर फिर से वही सारी चीज़ें बताई गई हैं कि सरकार ने जो ये क्राइटेरिया बताया है कि जिसकी इनकम सालाना आठ लाख से कम है वो EWS कैटेगरी के लिए एलिजिबल है। तो ये क्राइटेरिया बिल्कुल बेसलेस है और ये क्राइटेरिया किसी भी डेटा और स्टडीज़ पर जो है बेस नहीं है। साथ ही सुप्रीम कोर्ट सरकार से ये क्वेश्चन करता है कि क्या उन्होंने स्टेट्स की जीडीपी पर गौर किया है क्या। तो गाइज इसको मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। तो गाइज हमारी स्टेट्स की पर कैपिटा इनकम के बीच काफ़ी वास्ट डिफरेंस देखने को मिलेगा। अगर गाइज मैं बात करूँ गोवा की, तो गाइज गोवा की सालाना पर कैपिटा इनकम आपको चार लाख रुपए देखने को मिलेगी, जो कि सभी स्टेट्स के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा है। यानी गोवा के अंदर एक आम आदमी लगभग सालाना चार लाख रुपए कमा रहा है और हमारा EWS का क्राइटेरिया ही आठ लाख का है। तो ऐसे तो गाइज़ गोवा के सभी लोग EWS के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। वहीं गाइज़ अगर हम बात करें बिहार की, तो बिहार में एक आम आदमी लगभग सालाना सिर्फ चालीस हज़ार रुपये कमा रहा है। तो आप देख सकते हो कितना वास्ट डिफरेंस है। ऐसे में गाइज़ एक्चुअली में जिस व्यक्ति को इस रिजर्वेशन की ज़रूरत होगी उनको भी ये रिजर्वेशन नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए ये क्राइटेरिया को बेसलेस बताया गया है। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया है कि वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है उसके बारे में बताया गया है कि सरकार को यहाँ पर इस रिजर्वेशन से अच्छा फोकस करना चाहिए, लोगों के ऊपर, सोशल अपलिफ्टमेंट के ऊपर फोकस करना चाहिए, एक इंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर फोकस करना चाहिए, लोगों को यहाँ पर सिखाना चाहिए, लोगों के अंदर एडुकेशन को बढ़ाना चाहिए, मतलब कि एडुकेशन की क्वालिटी को यहाँ पर बढ़ाना चाहिए। इन सब चीज़ों पर हम लोगों को फोकस करना पड़ेगा, जिससे लोगों के अंदर हम काफ़ी सारी चीज़ों को डेवलप कर सकेंगे, उन्हें ऐसा बनाएंगे कि वो लोगों को जॉब प्रोवाइड करवाएं, ना कि जॉब के पीछे खुद भागे। तो इन सारी चीज़ों को हमको वे फॉरवर्ड के नज़रिए से देखना पड़ेगा। साथ ही करप्शन वगैरह ना हो तो इसके बारे में भी हमें ध्यान रखना होगा। तो गाइज़ यही था हमारा topic EWS quota. Hopefully जो है आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ चैनल को भी जो है ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना गाइज़। और एक और चीज़ गाइज़, अगर आपको जो ये नोट्स हैं वो पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो आप मेरे Telegram channel को जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही गाइज़ अगर आपको कोई क्वेरी आती है या कोई क्वेश्चन पूछना हो तो आप मेरे को Instagram पे भी जो है कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरी आईडी का। तो guys that's for all today, thanks for watching, जय हिंद जय भारत।